पूरे विश्व में भारत ये खाने की तारीफ की जाती है साथ ही भारत में दूद का उत्पादन भी अधिक मात्रा में होता है और दूसरे बनने वाले उत्पादों की मांग हर समय रहती है दूसरे पनीय दही वा घी माखन इत्यादी पदार्थ बनाए जाते हैं ये पदार्थ स्वास्ते के लिए बेहद लाब दाइक वा उपयोगी है इन पदार्थों में दही भी आता है आज हम दही के सेवन से होने वाले फाइदों के बारे में चर्चा करेंगे दही का सेवन खाने के साथ या अलग से भी किया जा सकता है भारत में खाने के साथ दही में प्याज बूंदी या सब्जियां डाल कर बनायागा राइता परुसा जाता है दही में पाए जाने वाले पॉस्टिक तत्व शरीर के लिए बेहद फाइदे मंद होते हैं दही में कैल्शियम, प्रोटीन और विटामिन्स के लावा आईरेन, लेक्टोज, फासफोर्स, इत्यादी तत्व भी पाए जाते हैं हड़ियों के लिए है फाइदे मंद दही कैल्शियम का अच्छा स्रोथ है, कैल्शियम हड़ियों और दांतों के लिए बेहद फाइदे मंद है नेमित रूप से दही का सेवन करने से हड़ियां और दांत मजबूत बनते हैं जोडों के दर्द में भी दही का सेवन लाब दैक रहता है जोडों के दर्ज से राहत पाने के लिए दही को हींग का तड़का लगा कर खाने से फाइदा होता है पाचन तंतर को करे ठीक दही का नेमित रूप में सेवन करने से पाचन तंतर समंधी समस्याओं में फाइदा होता है दही के सेवन से खून की कमी दूर होती है और पाचन शक्ती बढ़ती है भूख कम लगने पर दही का सेवन करने से भूख लगने लगती है साथ ही कब्ज की समस्या में भी दही खाने से फाइदा होता है इसके लिए दही में अजवाइन मिलाकर खाने से कब्स की समस्या से शुटकारा मिलता है आंतों के रोगों से करे बचाव पेट की गर्मी और पाचन शक्ती को बढ़ाने के साथ ही दही का सेवन करने से आंतों के रोग होने की संभावना कम हो जाती है एक अध्यन में पाया गया है कि दही का नेमत रूप में सेवन करने से आंतों के रोगों से बचाव होता है पेट की गर्मी को करे दूर पेट की गर्मी को दूर करने के लिए दही का सेवन करने से लाव होता है दही का सेवन पेट के लिए रामबान औशधी की तरह है तस्त लगने पर भी चावल के साथ दही खाने से आराम मिलता है पेट समन्दी समस्यां से निजात पाने के लिए दही में सिंधा नमक डाल कर सेवन करना चाहिए इसके लावा दही की लस्ती बना कर भी पी जा सकती है मुँखे शालों से दिलाय राहत मुह में शाले होने पर दही को मुह के शालों पर लगाने से शाले जल्दी ठीक होते है मुह के शालों से जल्द रहात पाने के लिए दिन में दो बार दही या लसी का सेवन करना चाहिए क्योंकि शाले अक्सर पेट की गर्मी या कब्ज के कारण ही होते है दही के सेवन से पेट की गर्मी और कबस से भी शुटकारा मिलता है दिलवा गुर्दों के रोगों से करे बचाव दही के सेवन से दिल और गुर्दों की कारेक्षमता बढ़ती है हाई बलड प्रेशर को नियंतरित करने के लिए रुजाना दही का सेवन करना चाहिए को फेसपैक की तरह लागाने से तोचा मुलाइन बंती है और दाग धबे दूर होते हैं वा तौचा में निखा राता है इसके लिए दही में हल्दी वा वेशन मिलाकर लगाने से तोचा का रुखापन दूर होता है बालों की समस्याओं को करे दूर बालों में रुसी जैसी समस्याओं से शुटकारा पाने के लिए दही को बालों की जड़ों में लगाने से फायदा होता है इसके लिए दही में निम्गू का रस्भी मिलाया जा सकता है पुराने समय में बाल धोने के लिए दही का प्रयोग किया जाता था क्योंकि दही एक प्राक्रितिक कंडिशनर की तरह काम करता है अनिद्रा की समस्या को करे दूर अनिद्रा की समस्या में यानि नींद ना आने पर दही का सेवन करने से फाइदा होता है